नमस्कार दोस्तों आज किस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ कि Infinix 030 5G मॉवाइल मैप किस तरीके से सेटिंग को रिसेट कर सकते हैं यानि कि अगर आपके फोन में कोई भी सेटिंग घरवड हो गी है जिससे कि आपका फोन साही से नहीं चलना है तो आपने मॉवाइल की फोन की सेटिंग को कैसे रिसेट करेंगे इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ सेटिंग रिसेट करने से आपका कोई भी डेटा डिलेट नहीं होगा बस आपके नेटवरिक सेटिंग और जो वाइफाई होती है बनुतुत और अपका सेटिंग होता है वो सारा सही होजा है बाकी आपका कोई भी फोटो या वीडियो डिलेट नहीं होगा तो इसके लिए आपको करना है क्या है सबसे पहले जारे है अपने मॉवाइल की सेटिंग में सेटिंग में जाने के बाद नीचे की तरफ आएंगे और यहाँ पर आपसन मिल जाएगा देख पारे हो सबसे नीचे एक आपसन मिल ला है सिस्टम आपको सिस्टम पर क्लिक करना है उसके बाद आना है नीचे के तरफ यहाँ पर आपसे मिला है reset phone इस पर click करना है अब यहाँ पर देखे reset wifi settings का option आ रहा है तो इसको आप click करके इसको reset कर दीजे reset करने के बाद आपको pattern देना पड़ेगा जो भी आपके phone का है और जैसे ही देदेंगे तो आपका wifi और bluetooth और जो आपका network setting है वो जो है reset हो जाएगा उसके बाद reset app preference लिखा हुआ इसको भी click करके आप इसको भी reset apps पर click कर दीजे जिससे कि आपकी जितने भी settings गरवड़ होँगी आपके phone में वो सारी के सारी restore हो जाएगी यानि कि सही हो जाएगी तो इस तरीके से आप यहाँ पर all settings को reset कर सकते हो